नीट काउंसलिंग 2023 मेडिकल काउंसलिंग कमेटी एमसीसी द्वारा पात्र उम्मीदवारों के लिए mcc.nic.in पर नीट काउंसलिंग 2023 आयोजित की जाएगी। नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। नीट काउंसलिंग 2023 डेट के संबंध में अभी आधिकारिक website update कर दी है। नीट 2023 की एमसीसी नीट। आपको बता दें कि एमसीसी नीट काउंसलिंग के जरिए नीट 2023 के पात्र उम्मीदवारों को शासकीय कॉलेजों की 15% अखिल भारतीय कोटा एआईक्यू सीटों में प्रवेश दिया जाता है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कैसे आप अपनी नीट काउंसलिंग के लिए resistration करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें ताकि आप तक जरूरी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके।
ने नीट 2023 की काउंसलिंग के लिए website को अपडेट कर दी है और इसमें बाकायदा लिखा हुआ आ रहा है admission and e counselling services for session 2023। और इस बार जो काउंसलिंग की website है उसका लेआउट भी चेंज कर दिया है। कहां कहां पर आपको कौन सा इवेंट मिलेगा इसके बारे में हम इस वीडियो में जानकारी लेंगे। साथ ही साथ आपने भी देखा होगा कि एक schedule है वो वायरल हो रहा है, काफी वायरल हो रहा है, तो उसकी क्या सच्चाई है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। क्या वो सच में schedule सही है या फिर उसमें कोई कमी है। तो सबसे पहले हम देखें कि जो एमसीसी की website का जो नया लेआउट है वो इस प्रकार से है। पहले यूजी का अलग website था और पीजी का अलग website था। हालांकि वो पहले भी mcc.nic.in की website में यूजी का लिंक अलग दिया हुआ था और पीजी का लिंक अलग दिया हुआ था, लेकिन अभी इसी में ही एक जगह सारे टेब्स दे दिए गए हैं। तो जैसे ही हम इसकी website mcc.nic.in पर विजिट करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस अपने को देखने को मिलता है। इसमें सब सबसे पहले हम देखें तो होम का ऑप्शन मिलता है जो सभी website पर अवेलेबल होता है। अबाउट अस में एनएमसी के बारे में इंफॉर्मेशन है, एमसीसी के बारे में इंफॉर्मेशन है। अब इसमें जो यूजी के लिए mbbs, BDS, बीएससी नर्सिंग के लिए ये टेप दिया गया है और इसमें जो एमडीएस पीजी काउंसलिंग है उसके लिए सुपर स्पेशलिटी के लिए अलग से ये टेप यहाँ पर ही दिया हुआ है। पहले ये ओपन करते थे, थे हम वहां पर मिलता था, अब ये एक ही जगह एक साथ ये टेप दिए गए हैं। आर्चिव में आप प्रीवियस ईयर का डाटा देख सकते हैं, प्रीवियस की प्रीवियस ईयर की सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट अस में एमसीसी के हेल्पलाइन नंबर और ईमेल आईडी होता है यहाँ पर। तो ये तो हो गया यहाँ के जो हमारे को मिलने वाले टेप्स हैं उसके बारे में। अब हम mbbs, BDS, बीएससी नर्सिंग के लिए काउंसलिंग करवाएंगे तो यूजी मेडिकल पर क्लिक करेंगे। तो यूजी पर मेडिकल पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर सबसे पहले ई सर्विसेज ओब्लिक schedule में इसमें इंफॉर्मेशन ब्राउचर होगा। ये हालांकि पुराना दिया हुआ है, अभी इसमें यूजी इंफॉर्मेशन बुलेटिन 23 लिखा आएगा, काउंसलिंग schedule आएगा अभी। तो एक बार जो schedule वायरल हो रहा है उसके बारे में मैं बता दूं कि ये कंफर्म नहीं है कि वो सही है schedule.
सही हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि हमने पिछली बार देखा था कि आयुष का जो schedule था वो 10 या 15 दिन पहले ही आ चुका था और वो सेम schedule बाद में website पर पब्लिश हुआ था। तो हो सकता है ये सही भी हो और फेक भी हो सकता है, क्योंकि वो इस प्रकार से हम फेक मान रहे हैं कि जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है उसमें resistration और चॉइस फिलिंग का ऑप्शन नहीं होता है। तो अगर ये सही है तो हो सकता है इस बार रूल्स भी चेंज हो। तो ये कंफर्म नहीं है, अभी एमसीसी की website पर आपको यहाँ काउंसलिंग schedule मिलेगा, वही मान्य होगा, वही सही होगा। आपको काउंसलिंग schedule यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये हालांकि पुराना schedule दिखा रहा है, ये जैसे ही schedule आ जाएगा काउंसलिंग schedule आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके बाद में आगे और जो राउंड्स हैं उसकी डेट्स वगैरह के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी। अब दूसरी बात, हमने एमसीसी की website पर resistration करना है और चॉइस फिलिंग करनी है, तो वो उसका जो टैब है वो ये है candidate activity board. Candidate activity board, यहाँ पर ऑनलाइन resistration लिखा हुआ हुआ आएगा round one, online registration round two, online registration mop up round. इस पर यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे resistration कर पाएंगे, चॉइस फिल कर पाएंगे। ये सारा का सारा ऑप्शन हमें कैंडिडेट एक्टिविटी में मिलेगा। चॉइस फिलिंग करने का, resistration करने का, एमसीसी का जो भी चॉइस फिलिंग का और resistration का है राउंड वाइज, वो यहाँ पर मिलेगा हमें कैंडिडेट एक्टिविटी में। न्यूज एंड इवेंट्स में जो भी नोटिस होंगे, पब्लिक नोटिस, वो हमें यहाँ पर मिलेंगे। जैसे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का यहाँ 23 के लिए जो नोटिस दिया गया था वो यहाँ पर शो हो रहा है, ये पुराने नोटिस हैं। इसके बाद में यहाँ इंपॉर्टेंट लिंक भी दिए गए हैं, यहाँ से आप नीट यूजी की website पर जा सकते हैं, एनटीए की website पर। इसके बाद में नीट यूजी रिजल्ट अगर आपने 23 का रिजल्ट देखना है तो यहाँ कर सकते हैं, और एनएमसी की website पर जाना है तो इस डायरेक्ट लिंक से भी जा सकते हैं। यहाँ पर करंट इवेंट में जो भी पब्लिक नोटिस हैं, ये न्यूज एंड इवेंट्स वाले, ये यहाँ पर आपको शो होंगे। व्यू मोर में और बाकी सारी कंडीशनें आप देख सकते हैं इसमें। तो ये इस प्रकार का एमसीसी का नया लेआउट है जो बहुत ही अच्छा है इस बार। हालांकि ये फैसिलिटी वहां भी मिल जाती है सारी की सारी। और यहाँ पर आपको न्यूज एंड इवेंट्स में और ई सर्विसेज में सीट मैट्रिक्स यहाँ देखने को मिलेगा। ई सर्विसेज में यहाँ पर schedule देखने को मिलेगा, सीट मैट्रिक्स देखने को यहाँ पर आपको इस जगह मिलेगा। तो ये जानकारी थी एमसीसी के नए पोर्टल के बारे में, जो उसका लेआउट चेंज हुआ है, कौन सा इवेंट कहाँ होगा, कौन सी फैसिलिटी हमें कहाँ मिलेगी, इसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में ये जानकारी दी है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इन प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो आपसे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में फिर मुलाकात होगी। तब तक।